नमस्कार, मैं हूं दीपांशु भंडारी। बाजार में अगर आप निवेश करते हैं और ट्रेड करते हैं तो फिर आपके लिए इनकम टैक्स रिटर्न फाइल करना ये एक थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड प्रोसेस हो सकता है, पर इससे आपको डरने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि हर बार की तरह हम आपके हित में कई सारी प्रोग्रामिंग लाते हैं और इस बार हम आपके लिए लेकर आ रहे हैं टैक्स की पाठशाला। टैक्स रिटर्न फाइल करने का समय है और काफ़ी सारे लोगों के मन में सवाल उठते हैं कि किस तरह से टैक्स फाइल करना है, मेरी अगर रेगुलर इनकम चल रही है, साथ में मैंने मार्केट से इनकम कमाई है तो मुझे क्या कुछ ध्यान में रखना पड़ेगा, अगर मैंने कुछ इन्वेस्टमेंट्स हैं जहां पर प्रॉफिट बुक करा है तो क्या करना चाहिए, इक्विटी म्यूचुअल फंड है, डेट म्यूचुअल फंड है, एफ एन ओ ट्रेडिंग करी है, इंट्राडे ट्रेडिंग करी है, क्या कुछ अलग-अलग के तरीके हैं जहां पर आपको टैक्स लग सकता है, कहां पर छूट मिल सकती है, क्या कुछ फ़ायदे उठाने, काफ़ी सारे आपके सवाल हैं, जवाब आपको एक ही जगह मिलेगा और वो है ये टैक्स की पाठशाला, जिसमें अनिल जी आपकी मदद करने वाले हैं, Zee Business के मैनेजिंग एडिटर। अनिल सर, वैसे तो रोज मार्केट में आप हमारी मदद करते हैं, पर टैक्स में तो ऑफकोर्स आपका जो फर्स्ट लव है या जो फर्स्ट वो है वो तो टैक्स और सीए से ही आता है।
हाँ, अकाउंट्स टैक्स ऑडिट 1993 बैच CACS। <laughs> तो कभी कभी पुरानी पढ़ाई याद आ जाती है।
हिस्ट्री तो यही है।
हाँ, याद आ जाती है। कितना तीस साल हो गए थी, 2023, हाँ तीस साल।
तीस साल हो गए, बिल्कुल। हम्म, तीस साल
तो वैसे तो बहुत ज़्यादा आजकल मैं वो सारी चीज़ें नहीं देखता, लेकिन साल का ये समय है जब मैं भी एक्टिव हो जाता हूँ टैक्स को लेकर और सारी चीज़ों को लेकर।
जी। यस सर।
और प्रैक्टिकली लोगों को बड़ी प्रॉब्लम आती है और लोगों को लगता है कि भाई सी ए सी एस है तो ये तो बताएंगे, तो कहीं भी कोई भी कुछ भी पूछ लेता है फ़ोन करके या मैसेज करके, अनिल जी ये बताओ, फिर अपने को लगता है ये तो पता होना चाहिए।
हम्म जी।
तो हमने क्या किया कि थोड़ी सी हमने सोच कोशिश की कि भाई सब पढ़ लिख के सारा जो भी स्ट्रक्चर करके एक बार आपके सामने ये टैक्स की पाठशाला रखी जाए। तो मार्केट से रिलेटेड आपकी कोई भी कमाई हो आ, या म्यूचुअल फंड से रिलेटेड कोई भी कमाई हो, क्रिप्टो वगैरह से रिलेटेड कोई भी कमाई हो, फ्यूचर्स की हो, स्टॉक्स की हो, उसको लेकर हमने पूरी प्लानिंग करने का निश्चय किया है।
हम्म एब्सोल्युटली सर, और आपके सारे सवालों का हम आसानी से जवाब देंगे। तो बेसिक चीज़ें पहले समझते हैं सर। अगर आप मार्केट की कमाई की बात कर रहे हैं तो क्या कुछ कमाई होती है मार्केट की जिस पर टैक्स लगता है?
पांच तरह की कमाई है जिस पर आपको टैक्स देना है। सबसे पहले तो अगर आपने कोई शेयर खरीदा तो आपको डिविडेंड की इनकम आती है, राइट।
यस सर,
तो कंपनी जो भी डिविडेंड दे रही है उस डिविडेंड पर आपको टैक्स देना है।
ठीक है।
दूसरा, आपने डिलीवरी खरीदी और शेयर को रखा लेकिन एक साल से पहले पहले बेच दिया, शॉर्ट टर्म Capital Gain होगा या short term capital loss जो भी हो, वो वो एक मान के चल रहे हैं कि हम कमाई की बात करें तो कमाई मतलब लॉस भी हो सकता है, कमाई भी हो सकती है।
हम्म yes sir, ठीक है,
तो कमाई के हिसाब से एक साल के पहले पहले आप बेच देते हैं तो शॉर्ट टर्म Capital Gain होगा, और एक साल के बाद बेचते हैं तो लॉन्ग टर्म Capital Gain होगा।
डन।
तो तीसरी कमाई आपकी लॉन्ग टर्म Capital Gain की। चौथा, खेलो इंडिया खेलो, सुबह लिया दोपहर में बेच दिया, दिन के दिन में जो काम कर लिया वो हो गया आपके इंट्राडे ट्रेड्स।
हम्म करेक्ट
और पांचवा वायदा कारोबार के हमारे अभिमन्यु, आजकल 2020 के बाद से काफ़ी Traders है ऑप्शंस में, फ्यूचर्स में बड़ा एक्शन करने लगे हैं, तो वो एक और कमाई है फ्यूचर्स एंड ऑप्शंस मार्केट की।
हम्म
तो ये पांच तरह की कमाई जनरली आप करते हैं आ, मार्केट में निवेश करके, फिर वो चाहे आप स्टॉक्स खरीदें, वायदा कारोबार में ट्रेड करें या फिर म्यूचुअल फंड्स, नियम सिमिलर लागू होंगे।
नियम सिमिलर होंगे। चलिए, तो पांच ये बेसिक ब्रॉड हेड्स हैं। एक बार पहले इन पांचों को समझ लेते हैं। डिविडेंड पर टैक्स कैसे लगता है सर?
पूरा जितना आपकी टैक्स स्लैब है, अगर आप जिस भी स्लैब में हाईएस्ट स्लैब में तो आपके हाईएस्ट स्लैब के हिसाब से लगेगा।
ओके
पर्सनल आपकी जो इनकम टैक्स की दर है उसी के हिसाब से आपको टैक्स देना है।
गॉट it, ठीक है।
क्लियर है? अब इसमें एक चीज़ जो इंटरेस्टिंग है वो है कि अब डिविडेंड पर अगर जो भी आपको डिविडेंड मिलता है उस डिविडेंड पर दस परसेंट का टैक्स कटता है, लेकिन वो टैक्स माफ़ करिए टीडीएस कटता है, तो वो टीडीएस तभी कटेगा जब आपका डिविडेंड पाँच हज़ार रुपये से कम का हो।
टीडीएस कटता है।
अगर पाँच हज़ार रुपये से ज़्यादा का डिविडेंड होगा तो उस पर टीडीएस काटा जाएगा।
ओके हम्म
लेकिन डिविडेंड आप जब कब मिलता है? जब आपने कोई शेयर खरीदा हो, लेकिन शेयर खरीदने के लिए आपने कोई कर्ज लिया हो, लोन लिया हो और उस पर आप ब्याज भर रहे हो, तो आप उस ब्याज का खर्चा है, डिविडेंड की कमाई ब्याज का खर्चा है, तो डिविडेंड की कमाई के सामने ब्याज का खर्चा आप सेट ऑफ कर सकते हैं।
यस सर। हम्म हाँ अच्छा।
कितना?
हम्म
कमाई का बीस परसेंट। सपोज आपने हज़ार रुपये डिविडेंड कमाए तो दो सौ रुपये तक का ब्याज का खर्चा।
राइट,
अब आप बोलो मैं तो हज़ार रुपये का डिविडेंड कमाया, मैंने तो जो लिया था ब्याज पूरे शेयर खरीदने के लिए लिया था और दो हज़ार रुपये का मैंने भर दिया ब्याज, वो नहीं, मैक्सिमम दो सौ रुपये तक का मिलेगा, बीस परसेंट तक का।
गॉट it.
तो ये डिविडेंड की कमाई है, बीस परसेंट तक का खर्चा अगर एक्चुअली आपने ब्याज भरा है तो, चाहे वो आपने कोई लोन लिया हो किसी से।
किसी सिर्फ उसी लोन का जो मैंने इन्वेस्टमेंट के लिए लिया या?
हाँ वही वाला, हाँ ऐसा नहीं है, हाँ पता चला भाई साहब हाउसिंग लोन के, ना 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 अच्छा सवाल है, वेरी नाइस।
हाँ, क्योंकि काफ़ी सारे लोग सोचेंगे कि <laughs> एग्जैक्टली वैसा नहीं है। हाँ
हाँ सिर्फ अगर आपने वो इन्वेस्टमेंट करने के लिए कोई लोन लिया हो और उस पर ब्याज दिया हो तो बीस परसेंट तक।
राइट, उसका बीस परसेंट का।
हाँ जी हाँ जी
ठीक है सर, चलिए। और टीडीएस भी कटता है आपका दस परसेंट उसमें, पाँच हज़ार से ज़्यादा का।
टीडीएस अगर पाँच हज़ार रुपये से ज़्यादा का आपको डिविडेंड मिला तो।
ठीक है sir. Short term capital gains tax.
Share खरीदा, एक साल के भीतर भीतर आप बेचते हैं, ये शॉर्ट टर्म Capital Gain है।
जी हम्म ओके हम्म
अगर पैसा बना तो कितना टैक्स लगेगा? फ्लैट पंद्रह परसेंट एकदम, मतलब कोई रेट वेट नहीं, एकदम पंद्रह परसेंट लगेगा।
ओके ठीक है।
इसमें एसटीटी का डिडक्शन नहीं मिलेगा। देखो क्यों नहीं मिलेगा?
हाँ
क्योंकि एसटीटी आप पे करते हैं, यानी कि वो एक सिक्योरिटीज ट्रांजेक्शन टैक्स है, टैक्स है।
yes sir, yes sir, hmm
टैक्स क्यों दे रहे हैं? ताकि आपको रेट कम मिले।
राइट,
नहीं तो अगर समझो मेरी हाईएस्ट टैक्स स्लैब है और मुझे गेन हो रहा है तो मुझे हाईएस्ट देना है, लेकिन यहाँ पंद्रह परसेंट ही ले रही है सरकार, इसलिए आपको एसटीटी का बेनिफिट नहीं मिलेगा।
hmm hmm correct, राइट,
लेकिन दूसरे खर्चे जरूर कम होंगे, जैसे आपने ब्रोकरेज दी, स्टैम्प ड्यूटी दी, ट्रांजैक्शन चार्जेस, सेबी के चार्जेस जो भी आपके कॉन्ट्रैक्ट नोट में लग के आते हैं, उन वो आप खर्चों में से कम कर लो और उसके बाद जो गेन्स आए पंद्रह परसेंट भर लो।
hmm right, ओके,
ये आपका शॉर्ट टर्म Capital है। पंद्रह परसेंट एक साल के भीतर बेच रहे हैं, पंद्रह परसेंट का टैक्स, सिंपल, कोई दिक्कत नहीं।
hmm ठीक है, got it sir. Long term capital gains tax.
Long term में सिंपल है, एक साल से ज़्यादा आप रखेंगे शेयर को तो ही लॉन्ग टर्म होगा, चाहे शेयर हो चाहे म्यूचुअल फंड हो, इक्विटी म्यूचुअल फंड।
हम्म हम्म
एक साल से ज़्यादा अगर आपने रखा तो लॉन्ग टर्म हो जाएगा।
ठीक है।
अब इसमें थोड़ा इंटरेस्टिंग है, अगर आपने साल भर में सारे शेयरों में जितना भी आपका पोर्टफोलियो है, म्यूचुअल फंड्स का है, शेयर्स का है, सब मिला के एक लाख रुपए तक का लॉन्ग टर्म Capital Gain बनाया तो उस पर कोई टैक्स नहीं,
हम्म हम्म जी। अच्छा,
जीरो।
ओके
हाँ, लेकिन एक लाख से ज़्यादा बनाया है तो दस परसेंट टैक्स लगेगा।
ओके, एक लाख तक का जो Capital Gain है उसमें नहीं है।
ये क्लियर। एक लाख तक का मतलब क्या है कि पहले तो लॉन्ग टर्म पे जीरो ही लगता था, जब एस टी शुरू हुआ ना तो लॉन्ग टर्म जीरो कर रखा था, लेकिन सरकार को लगा ले लो ले लो ले लो, तो उन्होंने कर दी, दर बना दी।
राइट सर, तब तो नहीं था बिल्कुल। हम्म
तो फिर अब क्या है, जिनके पास ज़्यादा पैसा वो तो कुछ बोल नहीं सकते, जिनको छोटा मुनाफा मिल रहा है, छोटा लॉन्ग टर्म Capital Gain, यानी कि साल भर में लाख रुपए तक का जो बना रहे हैं, उनके लिए फिर कर दिया कि चलो इनको लाख रुपए तक का छूट कर दो, लाख से ज़्यादा अगर एक लाख से ज़्यादा आपने लॉन्ग टर्म Capital Gain बनाया तो दस परसेंट का आपको मिलेगा।
जी, राइट,
यहाँ भी सेम फॉर्मूला है, एस टी टी का कोई बेनिफिट नहीं मिलेगा।
हम्म कोई बेनिफिट नहीं।
आप ये नहीं कह सकते मैंने एस टी टी भर दिया तो ये मेरा टैक्स भरा हुआ है, वो इस वाले टैक्स में से कम कर दो ना, न तो ये टैक्स माना जाएगा ना खर्चा माना जाएगा, कुछ नहीं, हटाओ, बिल्कुल कुछ नहीं।
हम्म ओके, वहाँ पर नहीं।
हाँ, लेकिन बाकी खर्चे जैसे कि ब्रोकरेज, ट्रांजैक्शन चार्ज, सेबी के चार्ज, स्टैम्प चार्जेस वगैरह, ये सब आपके लिए उसमें से कम हो जाएंगे। और सेक्शन वो चैप्टर सिक्स है जिनमें सेक्शन एटी वाली जो आती है ना, एटी सी वगैरह के, इनके बेनिफिट्स आप लेते हैं ना इन्वेस्टमेंट करके, कि कोई लाइफ इंश्योरेंस ले लिया, कोई पीएफ में डाल दिया, ये सब बेनिफिट इसमें नहीं मिलते हैं।
हम्म हम्म जी, हम्म
क्यों नहीं मिलते हैं? क्योंकि रेट आपकी दस परसेंट ही लग रही है।
राइट,
जहाँ पे भी एक बेसिक फॉर्मूला समझ लीजिए, जहाँ भी गवर्नमेंट आपको सब्सिडाइज रेट लगा रही है टैक्स की, वहाँ पे बाकी बेनिफिट हटा लेती है, हटाओ।
हम्म हाँ हाँ, करेक्ट सर, सही बात है।
तो इसलिए इसमें सेक्शन एटी सी के बेनिफिट इसमें नहीं मिलेंगे, ना शॉर्ट टर्म में मिलेंगे ना लॉन्ग टर्म Capital Gain में मिलेंगे, ये ध्यान में रखिए।
अच्छा, इंट्राडे ट्रेड्स पर कैसे टैक्स लगता है सर?
जो इंट्राडे ट्रेड है ना दीप, इसको है ना इनकम टैक्स डिपार्टमेंट मानता है कि ये Business Income है, और वो भी क्या कुछ अलग ही तरह की Business Income है, ऐसा ऐसी Business Income है जिसमें आपका कोई बिजनेस है नहीं, ठीक है ना।
ओके, हम्म हाँ,
तो इसको उन्होंने नाम दिया स्पेकुलेटिव Business Income, सट्टे वाली कमाई।
ओके, हम्म
अब सट्टे वाली कमाई जितनी जितनी जहाँ होती है वहाँ पे इनकम टैक्स जनरली ज़्यादा ब्याज दर, ज़्यादा टैक्स दर लगाता है।
हम्म
तो अब इसका क्या सिस्टम किया है कि आपको इसको Business Income तो मानना है, लेकिन एक अलग हेड दे दिया आईटीआर में, इनकम टैक्स रिटर्न में, जिसको डिस्टिंक्ट Business Income बोला जाता है।
हम्म ओके,
तो उसमें आप दिखाएंगे, अगर आपके इंट्राडे ट्रेडिंग में लॉस हुए, जो कि ज़्यादातर लोगों को होते हैं, तो चार साल तक आप कैरी फॉरवर्ड कर सकते हैं, चार आठ नहीं चार, चार।
अच्छा यहाँ पर चार है, ओके,
और इनको सेट ऑफ आप इन्हीं के सामने कर पाएंगे।
ओके।
अगर आपने आगे चलते हुए इंट्राडे में कोई कमाई की तो इंट्राडे की कमाई को ही इंट्राडे लॉस के सामने सेट ऑफ कर सकते हो, इसके अलावा नहीं।
हम्म।
और इसका जो टैक्स लगेगा आपकी पर्सनल स्लैब है उस हिसाब से लगेगा, हाईएस्ट स्लैब जो आपकी है वो लगेगा।
हाईएस्ट लेवल में लगता है।
सो इसलिए सेट ऑफ में दो चीज़ें ध्यान रखनी, चार ही साल तक होगा और इंट्राडे इनकम का लॉस जो है वो इंट्राडे इनकम के सामने ही सेट ऑफ होगा।
हम्म। जी। हम्म।
तो अगर पुराने साल का आपका कोई इंट्राडे लॉस पड़ा हुआ है तीन चार साल का, ठीक है, इस साल मार्केट अच्छा है, मोटे पैसे बनाए आपने इंट्राडे में भी, कर लो सेट ऑफ।
ठीक है सर। हम्म। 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 हो सकता है।
हाँ, हो सकता नहीं हो गई, हाँ हंड्रेड हंड्रेड परसेंट।
ओके, होगा, हाँ, मतलब कर सकते हैं आप। ठीक है। अच्छा, अब आते हैं जहाँ पर काफ़ी इंटरेस्ट वॉल्यूम और एक्शन बना हुआ है, वायदा कारोबार, एफ एन ओ ट्रेड्स पर कैसे टैक्स देना है?
देखो एफ एन ओ ट्रेड में दीप दो तरह की कमाई है, एक तो फ्यूचर्स की है और एक ऑप्शंस की है, ठीक है।
जी।
चाहे फ्यूचर हो चाहे ऑप्शन हो, दोनों को income tax department business income मान के चलता है।
हम्म। ओके, ठीक है,
उनका सिंपल फॉर्मूला क्या है कि ये Business Income है, आप बिजनेस कर रहे हैं, मतलब ट्रेडिंग इन्वेस्टमेंट फुल टाइम आपका बिजनेस है एक तरह से, इन्वेस्टमेंट नहीं सॉरी ट्रेडिंग आपका फुल टाइम।
ठीक है। हम्म। हम्म।
और एफ एन ओ में आपका सौदा है तो डिलीवरी तो लेते देते नहीं है, आपके डीमैट अकाउंट में तो शेयर आ नहीं रहा, जा नहीं रहा।
जी।
सो इसको उन्होंने क्लियर कट माना है कि इसको मान लीजिएगा Business Income.
Business Income, अच्छा,
अब आप समझो कोई और बिजनेस करते हैं तो जिस उस समझो आप कोई प्रोडक्ट बना रहे हैं, उसमें आपने सेल्स की, वो आपकी इनकम हुई, लेकिन उस प्रोडक्ट बनाने की कॉस्ट जो आई है वो आप कम भी तो करते हैं, तो कुछ खर्चे ऐसे हैं जो आप कम करते हैं।
हाँ। हम्म। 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 हम्म।
सो इसमें एक बड़ी इंटरेस्टिंग चीज़ है कि जब वायदा कारोबार के सारी कमाई को Business Income माना जाता है, चाहे वो ऑप्शंस में की हो फ्यूचर्स में की हो, तो उसके सामने जो खर्चे आपके हुए हैं उसका आपको बिजनेस खर्चों के तौर पर डिडक्शन मिलेगा।
हम्म। ओके।
कैसे?
हम्म।
एस टी टी आप पे करते हैं, मैंने कैपिटल गेन्स के टाइम क्या कहा, एस टी टी का कोई बेनिफिट नहीं मिलेगा, लेकिन यहाँ एस टी टी का बेनिफिट मिलेगा।
राइट, कोई बेनिफिट नहीं है, बिल्कुल। गॉट it,
आप एस टी टी को अपनी Business Income में से कम कर लीजिए, यानी कि फ्यूचर्स ऑप्शंस की कमाई में से
ठीक है। हम्म।
टर्नओवर चार्जेस आपने दिए होंगे, ब्रोकरेज चार्जेस आपने दिए होंगे, स्टैम्प ड्यूटी आप चार्जेस आपने दिए होंगे, तो जितने भी आपने चार्जेस भरे हैं सामने उतने सारे के सारे आपको Business Income के सामने सेट ऑफ मिल जाएगा, ये ध्यान में रखिएगा।
हम्म। गॉट इट, तो ये सारे उसमें एडजस्ट हो जाएंगे।
हम्म। आराम से एडजस्ट होंगे और वो करने भी चाहिए, क्योंकि आमतौर पर ना लोग ये बड़ी गलती करते हैं, उनको लगता है कि चलो ठीक है stock market से जो अच्छा, इसमें अगर आपने समझो पैसा उधार लेके इन्वेस्ट किया है, है ना, और वो इन्वेस्ट करके समझो आपने मार्जिन के लिए आप पैसा कहीं से उधार लाए और उस पर ब्याज भरा है, तो वो भी खर्चा माना जाएगा।
गॉट it. हम्म। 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 अच्छा।
वो इनकम जनरेट करने के लिए आपने जो जो खर्चे किए उस खर्चे का आपको बिजनेस खर्चा मान के आपको उसका बेनिफिट मिल जाएगा।
हम्म। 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 क्या कुछ और है ये जो थोड़ा Business Income वाली बात है, कहाँ कहाँ बेनिफिट मिलता है जरा बताइए सर।
हाँ हाँ, इसमें देखिए पहली चीज़ तो देखो एस टी टी पेमेंट को खर्चा माना जाएगा।
हम्म।
एस टी टी पेमेंट को लेकर पहले बड़े इशू होते थे, आ, कुछ लोग कहते थे एस टी टी का नाम ही जब टैक्स है तो मैं टैक्स से कम करूँगा।
जी। हम्म। हाँ।
समझो आपने आपकी Business Income हुई वायदा कारोबार से सौ रुपये, ठीक है, आपके खर्चे हुए तीन रुपये, चार रुपये, पाँच रुपये, जो भी, ठीक है, पाँच रुपये आपने खर्चे किए तो आपकी इनकम होगी पचानवे रुपये, ठीक है।
ठीक है ठीक है। हम्म हम्म। राइट।
तो पचानवे रुपये पर आपका जो भी टैक्स आया, क्योंकि टैक्स कैसे लगेगा, आपकी पर्सनल स्लैब स्लैब से लगेगा, पर्सनल स्लैब आपकी हाईएस्ट है।
हम्म हम्म हम्म।
तो पहले क्या ट्रेडर ये मांग कहते थे कि भाई कि हम जो एस टी टी भर दिया वो भी तो टैक्स है, तो टैक्स में से टैक्स घटना चाहिए, टैक्स को खर्चा क्यों मान रहे हो?
राइट। हाँ। करेक्ट।
लेकिन बाद में रूलिंग्स वूलिंग्स आगे सब क्लियरिटी होगी तो वो उसको टैक्स नहीं मान के खर्चा ही मानना पड़ा।
खर्चा ही मान रहे हैं, ठीक है।
तो पहली चीज़ तो एस टी टी का जो पेमेंट है उसको टैक्स मत मानिए, खर्चा मानिए और इनकम में से घटाइए।
हम्म ठीक है। हम्म।
ये टैक्स में से घटाने को मिल जाए तो मज़ा आ जाए, तो हाँ, आपको बड़ा फ़ायदा होगा, लेकिन इसको खर्चा माना जाएगा।
बहुत अच्छा ऑफसेट हो जाएगा सर। जी। ठीक है।
दूसरा, बाकी जो भी खर्चे वो आपके कम हो ही जाएंगे, जैसे कि ब्रोकरेज हो गया, ट्रांजेक्शन चार्जेस हो गया, सेबी और स्टैम्प चार्जेस हो गया, ये सारे आपके कम हो जाएंगे।
हम्म हम्म हम्म। इसमें से चला गया, ठीक है।
फिर मैं वही कर रहा हूँ, अगर आपने सामने ब्याज दिया है तो ब्याज को भी आप डिडक्शन के तौर पर लो।
हम्म हम्म
यहाँ एक बदलाव है, जो कैपिटल गेन्स के टैक्स में हमने कहा कि सेक्शन सॉरी चैप्टर सिक्स ए के बेनिफिट नहीं मिलते, यानी सेक्शन एटी वाली जो सीरीज़ है उसमें अलग अलग बेनिफिट जो आपको मिलते हैं वो वहाँ मिलते नहीं, यहाँ मिलेंगे।
हम्म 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 हम्म। यहाँ मिलेंगे,
क्यों? क्योंकि आपको पूरे स्लैब, आपके हाईएस्ट स्लैब से आप टैक्स भर रहे हो, तो बेसिक आपको समझ में आ गई तो हर हर साल आपको याद नहीं करना पड़ेगा।
राइट।
जहाँ पे आपको इनकम टैक्स डिपार्टमेंट को कम टैक्स देना है स्टैंडर्ड रेट से, वहाँ आपके बेनिफिट्स कुछ नहीं मिलेंगे।
हम्म हम्म। ओके।
और जहाँ पे आपको टैक्स अपनी हाईएस्ट स्लैब से दे रहे हो जो आपकी बनती है, वहाँ पे इनकम टैक्स डिपार्टमेंट आपको सारे खर्चे क्लेम करने की भी छूट देता है और आप इन्वेस्टमेंट करते हो।
हम्म हम्म
अब जैसे आपने Business Income जो भी कर ली, सामने आपको इन्वेस्टमेंट करने, आप इन्वेस्टमेंट करिए, सेक्शन एटी सी वगैरह में इनमें आपको सब बेनिफिट मिल जाएंगे, तो ये सारा का सारा हो जाएगा।
हम्म हम्म हम्म।
तो ये इस तरीके से आगे बढ़ना है आपको।
Got it sir. Okay, mutual funds पर आते हैं सर।
हम्म, म्यूचुअल फंड देखो, म्यूचुअल फंड में पहले मैं इक्विटी की बात कर लेता हूँ।
हम्म ठीक है। Yes sir.
इक्विटी में तो सिंपल है, जो फॉर्मूला आपका नॉर्मल शेयरों के लिए वही सेम इक्विटी म्यूचुअल फंड, कोई बदलाव नहीं।
हम्म हम्म हम्म
तो अगर आपने शेयर खरीदा हो या इक्विटी म्यूचुअल फंड की स्कीम खरीदी हो, आप इनकम टैक्स डिपार्टमेंट के लिए सेम है।
हम्म हम्म।
एक साल रखा आपने शॉर्ट टर्म होगा, एक साल से ज़्यादा रखा लॉन्ग टर्म होगा, एक साल से पहले आप म्यूचुअल फंड की स्कीम बेच देते हैं पंद्रह परसेंट टैक्स देना पड़ेगा, एक साल के बाद बेचते हैं तो वही आपका दस परसेंट लॉन्ग टर्म हो जाएगा।
करेक्ट सर।
सो इक्विटी के लिहाज से इनकम टैक्स डिपार्टमेंट कभी डिफ्रेंशिएट नहीं करता कि आपने क्या किया है क्या नहीं किया।
हम्म ठीक है।
तो सिंपल ये तो बहुत क्लियर कट है कि इक्विटी या इक्विटी म्यूचुअल फंड दोनों में से आप किसी में भी पैसा लगाएं आपका सेम फॉर्मूला लागू होगा।
हम्म हम्म। ठीक है, वहाँ पर कोई नहीं है।
करेक्ट,
डेट में अब थोड़ा समझ आई थिंक डेट में कुछ एक दो ऊपर नीचे वाले चेंजेस होते हैं, इक्विटी के मुकाबले थोड़े अलग होता है। क्या क्या कुछ होता है?
बिल्कुल होता है, डेट में चेंजेस होते हैं। इस बार थोड़ा डेट समझना जरूरी भी, मैं आपको पहले थोड़ा बैकग्राउंड के साथ समझाऊंगा।
हम्म
देखिए, डेट म्यूचुअल फंड की टैक्सेशन को आप दो पार्ट में बांटिए।
ओके।
एक ये इस साल की जो 31 मार्च 2023 को ख़त्म हो गया, जिसकी हम टैक्स प्लानिंग कर रहे हैं, तो इस पर अलग है और पहली अप्रैल से थोड़ा तरीका बदल गया है।
ठीक। हम्म। तो एफ वाई ट्वेंटी थ्री के लिए अलग है। हाँ, एफ वाई ट्वेंटी थ्री का हम कर रहे हैं ना।
हाँ, तो अभी हम हाँ अभी हम वित्त वर्ष 2023 जो 31 मार्च को ख़त्म हो गया, पहले उसको हम फ़ायदा।
हाँ, ठीक है सर।
अगर आपने इन्वेस्टमेंट
हम्म
31 मार्च 2023 तक किया है तो आपको कैपिटल गेन्स का फ़ायदा मिलेगा डेट म्यूचुअल फंड में, ठीक है।
हम्म ओके। हम्म
मतलब अगर आपने कभी भी किया और वो आप कभी भी बेचे, आज बेचे, बाद में बेचे, 2 साल 3 साल 5 साल बाद बेचे, तो उसका आपको बेनिफिट मिल जाएगा डेट म्यूचुअल फंड में।
हम्म
और उस लेकिन अगर पहली अप्रैल से अब आप डेट म्यूचुअल फंड में पैसा लगा रहे हैं तो आपको कैपिटल गेन का बेनिफिट नहीं मिलेगा और आपकी जो पर्सनल टैक्स स्लैब है उसके हिसाब से आपको टैक्स भरना पड़ेगा।
हम्म अच्छा। हम्म ठीक है।
अच्छा, अब डेट म्यूचुअल फंड क्या है? ऐसे म्यूचुअल फंड जिनमें इक्विटी का पोर्शन 35% से कम है
हम्म
वो डेट फंड माने जाएंगे।
हाँ, राइट सर।
अगर मिनिमम 35% आपके पास इक्विटी है किसी स्कीम में तो उसको डेट फंड नहीं मानते।
हम्म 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 हम्म
जो इक्विटी फंड है उसके लिए शॉर्ट टर्म लॉन्ग टर्म के लिए अलग आपको बेनिफिट है, 10% 15% की स्लैब है।
हम्म हम्म हम्म
लेकिन अगर आ, एक चीज़ और है, अब इंडेक्सेशन का बेनिफिट आपको उसमें नहीं मिलेगा शॉर्ट टर्म में आते ही, वो वो एक डिफरेंस हुआ है। डेट म्यूचुअल फंड में जो दर लगेगी अब जो है नए रूल्स के मुताबिक आपकी जो पर्सनल स्लैब है उसके हिसाब से लगेगी, वो ध्यान में रखिए। और साथ ही साथ आपको अब इंडेक्सेशन बेनिफिट्स भी चले गए। इंडेक्सेशन बेनिफिट्स खाली आपके कैपिटल गेन्स में था, हाँ कैपिटल वो अब निकल गए बिल्कुल नहीं नहीं।
वो इन्फ्लेशन के उससे अब अब नहीं हो, अब नहीं मिलेंगे Indexation benefit.
सो डेट म्यूचुअल फंड में अब आ, अगर आपने पहली अप्रैल के बाद इन्वेस्टमेंट किया जो अगले साल के लिए आएगा, लेकिन वहाँ तक आपको वो अगले साल
हम्म वो अगले साल बात करेंगे, बट इस साल के लिए सारे बेनिफिट हैं आपके।
इस साल के लिए बेनिफिट
ठीक है सर। अब एक और इंटरेस्टिंग चीज़ पर आते हैं, क्रिप्टो। वैसे तो सरकार डिस्करेज करती है, आपने भी कहा है कि नहीं है, बट फिर भी कई लोग हैं क्रिप्टो में पैसा डालते हैं, काफ़ी लोगों ने किया है।
है ना, बहुत है, हाँ बिल्कुल है।
हम्म, क्या करना है उन्हें फिर?
देखो क्रिप्टो में बहुत क्लैरिटी है और क्रिप्टो में ज़्यादा कोई रिस्क और मुश, मुश्किल वाला काम है भी नहीं टैक्सेशन को लेकर। फ्लैट थर्टी परसेंट
स्ट्रेट अवे। अच्छा।
जो भी आपने हाँ। कमाया, एक दिन आज लिया आज बेच दो, कल बेचो, एक साल बाद बेचो, हफ्ते भर बाद बेचो, जो भी बेचो, तीस परसेंट आपका फ्लैट टैक्स लगेगा इसमें।
अच्छा।
हाँ, लेकिन कुछ और नियम है जो आपको समझ होंगे। अगर समझे नुकसान किया तो,
हम्म करेक्ट,
है ना, नुकसान किया तो आपका क्रिप्टो करेंसी का नुकसान किसी और एसेट क्लास के सामने सेट ऑफ नहीं होगा। फॉर एग्जाम्पल मेरी सैलरी इनकम है या मेरी स्टॉक्स में म्यूचुअल फंड में मुझे कोई गेन हुए हैं शॉर्ट टर्म लॉन्ग टर्म या या मेरी कोई Business Income है, क्रिप्टो का लॉस किसी और कमाई के सामने आप सेट ऑफ नहीं कर सकते।
नहीं होगा। हम्म हम्म हम्म
क्रिप्टो का लॉस अगर सेट ऑफ होगा तो किसी दूसरी क्रिप्टो करेंसी में आपने मुनाफा किया तो ही होगा, बाकी नहीं होगा। तो क्रिप्टो में एक ही समस्या है कि आपका लॉस जो है वो सेट ऑफ करने की आपको फैसिलिटी नहीं है।
नहीं है।
हाँ, ये समझ लीजिए, ये ये, ये बड़ी दिक्कत है।
हम्म हम्म
आ, हाँ, एक करेंसी समझो आपने बिटकॉइन में किया और कोई दूसरी करेंसी है तो वहाँ आप कर सकते हो, लेकिन अदरवाइज आपके पास नहीं, ऑप्शन नहीं।
हम्म। हम्म। ओके, गॉट इट सर. चलिए, क्रिप्टो में अलग तरीके का टैक्स है, ध्यान रखिएगा, और हाईएस्ट उसमें लगता है। आखिरी दो तीन चीज़ें अनिल जी बात करनी है। आ, कौन सा आईटीआर फाइल करना है, इस पर भी थोड़ा थोड़ा कंफ्यूजन हो जाता है। तो अगर मैं एफएनओ ट्रेडर हूँ तो फिर मुझे कौन सा आईटीआर फाइल करना है?
वायदा कारोबार के Traders के लिए तो फिर आपकी कमाई होगी Business Income.
यस,
तो Business Income के हिसाब से आपको इनकम टैक्स रिटर्न नंबर तीन फाइल करना है।
अच्छा,
हाँ, अगर आप कैपिटल गेन्स का कोई बेनिफिट ले रहे हैं, कोई short term long term capital gain आया तो आपको भरना है इनकम टैक्स रिटर्न टू।
हम्म हम्म ओके,
बाकी आपकी अगर नॉर्मल इन्वेस्टमेंट के तौर पर है तो आप जिस कैटेगरी में, आप बिजनेस वाली कैटेगरी में आते हैं या सैलरी वाली कैटेगरी में आते हैं तो उस हिसाब से रिटर्न भर सकते हैं। लेकिन स्पेशली वायदा कारोबार के Traders को आई टी आर तीन भरना है और Capital Gain अगर आपने कमाया तो आई टी आर टू भरना है, ये ध्यान में रखिए।
ठीक। तो कोई ब्रॉड चीज़ जो फिर ध्यान रखें, क्योंकि काफ़ी सारे जो आप बात भी कर रहे हैं पिछले तीन साल में नए इन्वेस्टर्स आए हैं, नंबर ऑफ डीमैट अकाउंट्स बढ़े हैं, मार्केट में काफ़ी लोगों ने अपने कैपिटल गेन्स भी भरे होंगे, कुछ बेसिक चीज़ें जो फिर ध्यान में रखनी हो सर इस टैक्स सीजन में जाते हुए?
हाँ, इसमें एक चीज़ ज़रूर है कि जनरली है ना, इनकम टैक्स में जो आपको दिक्कतें आती है वो दिक्कतें ये आती है कि कौन सी इनकम को आप Business Income माने और कौन सी इनकम को आप Capital Gain माने, करेक्ट।
हम्म,
तो इसमें आपके लिए बड़ी समस्या होती है। तो उसके लिए आपको एक काम करना चाहिए, आप अपना ट्रेडिंग अकाउंट अलग रखें और इन्वेस्टमेंट अकाउंट अलग रखें, ताकि है ना आप ये कह सकते हैं ताकि दोनों इनकम आपकी मिक्स ना हो।
हाँ, राइट, हम्म
तो ट्रेडिंग अकाउंट में जो भी आप ट्रेड कर रहे हैं इनकम हो रही है उसको अलग से Business Income मान लें, डिस्टिंक्ट Business Income मान लें, इंट्राडे ट्रेड के अगर हैं कुछ है तो उसकी अलग अलग आपको लगे।
हम्म हम्म
और अगर आपकी Business Income है तो अलग टैक्सेशन होगा, और अगर आप इन्वेस्टमेंट इनकम है तो आप कैपिटल गेन्स वगैरह के सारे बेनिफिट ले पाएंगे।
हम्म
ये आपके लिए बड़ा फ़ायदा है, ये होगा।
बहुत बहुत शुक्रिया अनिल जी ये TaxKiPathshala के लिए और सारा प्रोसेस सिंप्लीफाई करने के लिए कि कहाँ पर टैक्स लगता है अगर आप मार्केट से कुछ इनकम कमा रहे हैं।
Thank you.
बहुत बहुत शुक्रिया आप सबका भी Zee Business के साथ जुड़ने के लिए।